सो हेलो गईच कैसे हो आपसे भाई हूप आप लोग अच्छे होंगे दोस्तों आज के सिर्ण में आपको बताने वालों कि कैसे आप वाटसाप पे स्टालिस मैसेज भेज सकते हो जो कि देखने में काफी ज़्यादा अट्रेक्टिव लगता है यहाँ पे हमने वाटसाप को ओपन कर रखा है मैं आपको एक मैसेज सेंड करकी दिखाता हूँ यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं हेलो अब गईज आपको यहाँ पे एक स्टालिस फॉर्मेंट मिलेगा आपको सिंपली इस पे क्लिक करना होगा और आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा इस्टालिस मैसेज चला गया है जो की देखरे में काफी ज़्यादा अट्रेक्टिव लग रहा है इसके साथ में आपको यहाँ पे काफी सारे फॉन्ट मिलेंगे यहाँ पे हम कोई और मैसेज टाइप करते हैं इसके बाद सिंपले आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा अब आपको यहाँ पे काफी सारे इस्टालिस फॉन्ट मिलेंगे जो भी आपको पसंद आए उसको आप सेलेट कर सकते हो और इस फॉन्ट को यूज करके आप मैसेज करोगे जो भी देखेगा एक बर जोर चोग जाएगा ठीक है तो यहाँ पे हम यह दूसरा वाला फॉन्ट सेलेट कर लेते हैं और आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे मैसेज का जो फॉन्ट है वो इस्टैलिस हो चुका है अब हम इसको सेंड करते हैं तो इस तरह आप बहुत ही आसानी से इस्टैलिस मैसेज भेज सकते हो और गैज इसका एक और फायदा है कि जो मैसेज आप जिस भी फॉन्ट में भेज़ोगे सामने वाले को उसी फॉन्ट में रिसीव होगा ठीक है तो गैज चले मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको इस ट्रिक को यूस करना है वीडियो आज का काफी ज़्यादा इंट्रस्टिंग और इंपोर्टेंट होने वाला है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो का पूरा ज़र देखेगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक से और कॉमेंट चनल को सस्क्राइब ज़रू किज़एगा चले वीडियो को सुरू करते है अब गैज आपको सबसे पहले अपने फोन के प्ले स्टोर में जाना होगा प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है बवल इंडिक कीबोर्ड और गैज आपको यह अप्लिकेशन यहाँ पे मिल जाएगा इसकी 4.5 की काफी अच्छी रेटिंग है आपको इस अप्लिकेशन को यहाँ से स्टॉल कर लेना है मैंने इस अप्लिकेशन को अल्रेडि इस्टॉल कर रखा है मैं आपको चलिए इसका सेटप बताता हूँ कि कैसे आपको इसको यूज करना है जब आप अप्लिकेशन को इस्टॉल करके ओपन करोगे तो कुछ परमिसन आपको अलाओ करने होगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पर मिलेगा सिंपले आपको इसके टर्मिन कंडिशन को एक्सेप्ट कर लेना है और गैज यह जो अप्लिकेशन यह एक्टिव हो जाएगा ठीक है अब हम सबसे पहले वर्टसप को ओपन करते है जैसे यहाँ पर हमने वर्टसप को ओपन किया और यहाँ पर हमारा जो बबल इंडिक कीबोर्ड है वो भी ओपन हो चुका है ठीक है गैज यहाँ पर आपको काफी सारे एक्ट्रा फीचर्स मिलेंगे मैं आपको एक इमोजी का फीचर बताता हूँ जो की काफी ज्यादा मिजदार है simply यहाँ पर हम इमोजी को ओपन करते हैं ठीक है अब गैज simply आपको उस इमोजी पे long touch करना होगा जो भी आप भेजना चाहते है जैसे मुझे यह वाला भेजना है तो simply हम यहाँ पर long touch करते हैं और आप देख सकते हो काफी 47 emoji send हो रहा है ठीक है इस तरह आप 47 emoji send कर सकते हो और गईज इसका जो tone है वो काफी ज़्यादा मज़दार लगता है जैसे यहाप हम यह वाला भेजना चाहते है तो यहापे आपको press करना होगा तो आप यहापे देख सकते हो काफी ज़्यादा attractive लग रहा है इस तरह आप हिल्टा दूल्टा emoji भेज सकते हो जैसे मुझे यह वाला भेजना है तो दोस्तो इस तरह आप emoji भेज सकते हो ठीक है अब इसके साथ में आपको यहापे installist font मिलेंगे जैसे यहाप हम message type कर देते हैं क्या कर रहे हो ठीक है तो दोस्तो यहापे हमने type कर दिया है क्या कर रहे हो अब आपको यहाँ पे click करना होगा आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो installist message है वो send हो चुका है इसी तरह आप इसके font को भी change कर सकते हो ठीक है अभी मैंने starting में आपको बताया था कैसे आपको change करना है simply आपको अपने message को यहाँ पे type करना है इसके बाद आपको यहाँ पे click करना होगा आपको इसमें काफी सारे font मिल जाएंगे जो भी आपको पसंदा है simply आपको इसमें पे click करना होगा गैस आप यहाँ पे देख सकते हो same font में message receive हुआ है यहाँ पे हमने यह अभी को hello बेज रहा है तो यहाँ पे हमें receive हुआ है इसके पहले यहाँ पे how are you सब कुछ यहाँ पे receive हो चुक है तो दोस्तो इस तरह आप किसी को भी styleist message बेज सकते हो जो कि देखरे में काफी ज़्यादा attractive लगता है तो दोस्तो उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like कर दो यार चैनल पे नए है चैनल को subscribe कर लो कि मैं ऐसे ही नएन अप्लिकेशन स्लेटेड नएने ट्रिक्स लेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद